धनतेरस के दिन लोग जमकर सोने, चांदी, हीरे, मोती के जेवरात की खरीदी करते हैं। आभूषण के प्रति स्त्री से लेकर पुरुष वर्ग का भी विशेष लगाव होता है। यही वजह है कि लोग सेविंग और इन्वेस्टमेंट के तौर पर भी जेवरात की खरीदी करते हैं, लेकिन धनतेरस के दिन बाजार में काफी व्यस्तता का माहौल रहता है। ऐसे में असली रत्न और नकली रत्न की सही पहचान कर जेवरात को खरीदना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। वहीं बात जब हीरे की की जाए तो हीरे में चुनौतियाँ और भी ज्यादा रहती है। ऐसे में जब हमने हीरे की असली पहचान को लेकर कई देशों में gem stone, gold and silver mining के क्षेत्र में काम कर चुके क्वालिफाइड जेमोलॉजिस्ट विजय कुमार सोनी से बात की तो उन्होंने बताया कि हीरे की पहचान करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे मेथड हैं जिससे हीरे की परख की जा सकती है।
हीरे की jewellery, ये जेम स्टोन्स बहुत ट्रिकी है और एक आम इंसान इसे जस्टिफाइड नहीं कर सकता, आइडेंटिफाइड नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमारा ये है कि कहीं से भी diamond jewellery लें तो certified jewellers plus diamond jewellery का सर्टिफिकेट भी लें। इस तरह से आपकी रिटर्न की जो है कंडीशंस वो फुलफिल करेंगे। फिर भी डायमंड पहचानने के पैरामीटर्स हैं, उसे फोर सी कहते हैं, colour, clarity, cut and carat. Colour जो है, कलर आपका काफ़ी कलर में वाइट कलर आते हैं, फैंसी कलर में भी आते हैं, आपका येलोनेस और ब्राउनेस कलर में आते हैं। तो जितना वाइट होगा प्राइस उसका उतना बढ़ता है। फिर इसमें T T L C, T T, T T L B जो होता है, टी टी एल सी मतलब कमर्शियल कलर होते हैं, इसमें भी येलो टिंच कलर होता है। जितना येलो जितना पतला रहेगा उतना अच्छा होगा, येलोनेस जितना डार्क होता जाएगा वो उतना। फिर उसके बाद इंडस्ट्रियल कलर में भी आते हैं। तो आजकल जो jewellery, diamond jewellery मैन्युफैक्चरर होते हैं वो टीसी और टीएलबी, टीटीएलबी और टीटीएलसी कलर यूज करके उसको व्हाइट कलर के प्राइस पे बेचते हैं। इसलिए जब भी लें तो एक बार उनसे लेंस मांग के, एक बार चेक करके और किस ग्रेड का है, जैसे वीवीएस होता है ये हाई ग्रेड होता है, ठीक है। इस तरह से आप कलर में भी हाई कलर का ले सकते हैं। ये सब डिफेक्ट्स आप देख के ले सकते हैं।